इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gemfos Tablet का इस्तेमाल मेनोपॉज या स्टेरॉइड के इस्तेमाल से होने वाली हड्डियों के कमज़ोर होने, ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज या रोकथाम के लिए किया जाता है। इस दवा का उपयोग करने से आपकी हड्डियों के टूटने का खतरा कम हो सकता है। Gemfos Tablet को बिना भोजन के लेना सबसे अच्छा है। आपको इसे नियमित रूप से अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय के अनुसार समान अंतराल पर लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। जब तक आप बेहतर महसूस नहीं कर लेते, तब तक इसे लेना बंद न करें। इस दवा का पूरा लाभ मिलने में कई दिन लग सकते हैं। Gemfos Tablet केवल इलाज के कार्यक्रम का हिस्सा है, जिसमें आपके आहार में बदलाव और कैल्शियम और विटामिन की खुराक लेना भी शामिल हो सकता है। सबसे आम Side effects में सिर दर्द, मस्कुलोस्केलेटल, हड्डी, मांसपेशियों या जोड़ों में दर्द, अपच, नाराज़गी और दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाएंगे। अगर वे दूर नहीं जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आप मूत्रवर्धक दवा, पानी की गोलियां लेते हैं या यदि आपको पहले से गुर्दे की बीमारी है तो Gemfos Tablet गुर्दे की गंभीर समस्या पैदा कर सकता है, खासकर यदि आप निर्जलित हैं। यह रक्त में कैल्शियम के निम्न स्तर और मुंह या जबड़े में दर्द भी पैदा कर सकता है। ये गंभीर दुष्प्रभाव हैं और इन्हें तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं। यदि आप स्तनपान करा रही हैं तो आपको यह दवा नहीं दी जानी चाहिए। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको गुर्दे की समस्या है या कैल्शियम का स्तर कम है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को बताएं कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। उनमें से कुछ इस इंजेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं या इससे प्रभावित हो सकते हैं, विशेष रूप से गंभीर संक्रमणों के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं और कैंसर और ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं। अपने गुर्दा समारोह और खनिज स्तरों की जांच के लिए आपको बार बार चिकित्सा परीक्षण की आवश्यकता हो सकती है। धूम्रपान से बचें या छोड़ने की कोशिश करें क्योंकि धूम्रपान आपके अस्थि खनिज घनत्व को कम कर सकता है, जिससे फ्रैक्चर की संभावना अधिक हो सकती है। बड़ी मात्रा में शराब पीने से भी हड्डियों का नुकसान हो सकता है और इससे बचना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।